गुड मॉर्निंग अब्रीबन, कैसे हैं आप सब भी, I hope all are very good, हम कर रहे हैं यह PSE 2020 का जो CSEC का पेपर था, उसको हम डिसकस कर रहे हैं, हम लगभग मैक्सिमम कोष्चिन कंप्लेट कर चुके हैं, कुछ कोष्चिन बच गया हैं, उनको हम जल्दी ही कंप्लेट कर लेंगे, आ उसको one third fill के जाता है, its weight becomes 20 kg, what is the weight of empty vessel, बहुती easy question है, इसको हम दो तरीकों से जोब हम लोग कर सकते हैं, दोनों तरीकों से देखेंगे, चले इसको एक बार जोबो हिंदी, हमें देख लेते हैं क्या लिखा है, एवो रहे कि पानी से भरे, वो एक बरतन का जो भार है, वो 40 kg देखेंगे, देखेंगे, पानी से भरा वो बरतन है, उसमें जो वो बरतन का भार भी जो वो यहां पे लिया गया है, क्योंकि पुछा ही खाली बरतन का भार है, इसका मतलब है कि खाली बरतन का भार भी हमें जो वो imagine करके चलना पड़ेगा, यदि यह एक तिया ही भरा चीक है, वन थर्ड का मतलब है कि उसका थर्ड पार्ट जो वो मैंने फिल किया, थर्ड पार्ट का मतलब है कि तीन में से एक हिस्सा, एक पार्ट जो वो मैंने फिल किया हुआ इसका, चीक है, तो यह वो रहा है कि इसका भार, अगर मैं इसको पूरा भर दूँ, तो इसका भ 40 kg में चिक है इसने बोला कि अगर इसको 1 3rd भरा जाता है तो 20 kg होगा मतलब कि अगर इसको ही मैं बरूँ तो इसका जो भार है वो 20 kg है अब देखे इसको ऐसे नहीं कर सकते कि 20 है यहां भी 20 है यहां भी 20 है तो 60 होगा 60-40 20 नहीं घलत हो जाएगा 20 जो इसका आंसर बिल्कुल भी नहीं होगा ठीक है ऐसे नहीं कर सकते क्योंकि यहां पर बरतन का भार भी यहां पर include है तो बरतन का भार भी हमें लेकर के चलना पड़ेगा अब इसने बुचा कि खाली बरतन का भार क्या है अब देखते हैं एक तो तरीका है हमारे पास जो एक equation बना दे इसकी जो भी द नहीं है तो उसका जो बहर है ठीक है वह कितना है तो vessel मतलब की V से start रही हो तो D मान लिया मैंने weight of weight of vessel ठीक है अब दूसरी बार इसने बोला कि इसको जो वन थर्ड अगर फिल किया जाता है, इसको वन थर्ड फिल किया जाता है, तो उसका जो भार है, उसका जो बेट है, वो कितना हो जाता है, 20 kg हो जाता है, तो दीखे, जो खाली बरतन है, खाली वेसल है, उसका तो वी ही रहने वाला है क्योंकि हम लोगों ने भी इसको माना था अब दीखे water जो वो कितना फिल की आब one third मतलब कि जितना उसका पूरा था पूरा कितना था w था w का one third मतलब कि w upon three w upon w क्या है w है weight of water तो इसका जो weight है वो कितना हो जाएगा 20 हो जाएगा ठीक है यह दोनों equation जो वो मारे पास given थी यह दोनों बाते जो वो मारे पास बताई गई थी तो इसको मैं first माल लेता हूँ इसको दूसरा माल लेता हूँ आपने 10th class में जो वो एक matter बढ़ था को दूसरे से माइनस करें यहां तो सिंपल है 20 जो वो कट जाएगा तो इसको मैं फिर से एक बार लिख लेता हूँ ताकि आपको कोई problem ना रहे तो चलिए मैंने यहां पर जो वो उपर लिख लिए है अब जो मैं इसको माइनस करना है मैंने first equation को second से या second को first से किसी को भी कर किसी 2 दीपलो जैए को से मुँख़ तो बेकिल जाएगे मतलब कि weight of water निकल जाएगा ठीक है इसका जोगो जैसे मालूब अगर इक्वेशन है with V और V जो वो same नहीं है मतलब WW same नहीं है तो जो वो हमें same करना पड़ते हैं वो जो अलग बात है उसको जो आप कहीं है और जो वो detail में देख सकते हैं ठीक है लेकिन यहाँ पर V और V same है तो यहाँ पर जो वो मैं simply minus कर देता हूँ V से V minus कहा है जो वो एसे upon में है numerator denominator है तो इसका LCM लेकर जो वो इसको सालू करना पड़ेगा 40 minus 20 40 minus 20 जो वो 20 हो जाएगा तो मेरे पास जो आगे बन गया वो बन गया W minus W upon 3 मैं इसको फिस से उपर लिख लेता हूँ तो देखे मेरे पास जो वो यहाँ पर W minus W upon 3 जो वो 20 बन चुका है अब देखे मैं इसका LCM लेता हूँ LCM जो वो 3 यहाँ पर 1 है तो जहां कुछ नहीं वहाँ पर 1 होता है 3 और 1 का LCM आगा 3 3 को 1 से डिवाइड करेंगे डिवाइड करेंगे तो 3W आ जाएगा LCM लेकर के मुल्टिप्लाइ करके माइनस जो वो यहाँ पर 3 से 3 डिवाइड हो जाएगा 1 minus W W इक्वल टो 20 अब देखे यहाँ पर क्रॉस मुल्टिप्लाइ कर देखे इसके निचे कुछ नहीं तो 1 मेरे पास बचा 2W आ गया मेरे पास 60K और W आ जाएगा मेरे पास 30K एक्वल यह जो W है यह क्या है यह जो W है यह है हमारे पास weight of water अगर weight of water 30 है तो इसने बोला था सबसे पहली पहले बात वह इसने बोले थी कि जो full of water का जो weight है वो कितना है 40K है मतलब कि अगर water का जो weight है वो 30 है तो जो vessel है उसका कितना होगा 10 हो जाएगा तो वारा जो first option है वो सही हो जाएगा अगर आप इसको detail में जो वो check करना जाते हैं तो आप जो first equation है उसमें जो वो W की value डाल करके आपका जो वो V निकल जाएगा 10 जोबो हमारा सही answer है माल लो 10 हमारा सही answer है अब देखिए अगर 10 जोबो सही answer है ठीक है 10 जोबो सही answer है इसने बोला था कि जो full of water का जो weight है मतलब कि बेसल का जो weight है जब इसको पूरा फिल किया हुआ पूरा भरा हुआ है तो 40 है अगर मैं माल लिया कि जो weight of empty vessel है बहुत 10 है तो 40 minus 10 करके जोपो मेरे पास weight of water निकल जाएगा 40 minus 10 करके मेरे पास weight of water निकल गया है 30 आ गया है तो अब देखिए अगर इसको one third किया मतलब 30 का one third किया 30 का one third का दिया मैंने तो कितना आ जाएगा 10 इस 10 का मतलब है कि देखिए यहां पर आपने जोबो ध्यान से समझना है कि जो weight of water है सिर्फ water का weight जोबो हमने 30 निकाला अब one third किया तो 10 निकला one third किया तो 10 निकला इसका मतलब हुआ one third अगर 10 है तो 10 plus 10 plus 10 10 plus 10 plus 10 मतलब कि तीन बार प्लस करने के पर जोबो यहां पर 30 आ जाता है जो कि बिल्कुल सही बात बोली है इसने कि 40 minus 10 जोबो 30 आ रहा है तो यहां पर भी one third करने पर 10 आ रहा है 10 plus 10 plus 10 करने पर 30 आ रहा है मतलब कि हमारा जो first option है विल्कुल सही है लेकिन मेरे क्याल से जो वो first वाला method मतलब कि equation बना करके solve करना जो वो सही रहेगा क्योंकि यहां पे तो अच्छा है कि first option जो वो हमारे लिए सही है लेकिन अगर हमारे पास last होता तो क्या हम लोग पहले को चेक करते हैं दूसरे को तीसरे को तो काफी time लगने वाला था ठीक है तो अगर first option जो वो सही है तब तो ठीक है तब तो आपकी किस्मत ठीक है काफी time आपके बास बचने वाला है लेकिन मेरे क्याल से आपको जो वो दूसरे वाला method से ही करना चाहिए ओके thank you and have a nice day